भारत मालदीव विवाद के बीच एक ख्याल तो सबके मन में आया होगा कि हमें भी lakshadweep जाना है, हमें भी वहां घूमना है। खैर, उसके लिए आपको ये भी मालूम हो गया होगा कि उसके लिए परमिट की ज़रूरत पड़ती है। अब परमिट कैसे मिलेगा, उसके लिए अप्लाई कैसे करेंगे, इसके बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप ट्रिप प्लान कर रहे हैं lakshadweep का, तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि वहाँ आप कौन-कौन सी चीज़ें कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे और आपको बताएंगे। सबसे पहले lakshadweep अरब सागर के मध्य में मौजूद द्वीपों का समूह है, जो अपनी सुंदरता और चट्टानों के लिए मशहूर है। प्रधानमंत्री के दौरे के बाद से ये लोगों के बीच चर्चा का विषय बन गया है। सोशल मीडिया पर लोकप्रियता बटोरने के बाद लोगों का रुझान lakshadweep की ओर बढ़ गया है। आप भी अगर lakshadweep के लिए ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो में आप जान लीजिए कि वहां आप क्या-क्या कर सकते हैं। आप वहां स्वादिष्ट स्ट्रीट फूड और बहुत सारी चीज़ों का आनंद ले सकते हैं। तो आइए जानते हैं lakshadweep में किन चीज़ों का आप आनंद ले सकते हैं इसके बारे में। सबसे पहले सफ़ेद रेत वाले समुद्र तट। lakshadweep के समुद्र तट अपने सफ़ेद रेत और क्रिस्टल की तरह क्लियर पानी के लिए मशहूर हैं। यहाँ आपको कई सारे आइलैंड देखने को मिल जाएंगे जो दुनिया भर के पर्यटकों के बीच आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। पर्यटकों का आकर्षण केंद्र होने के बावजूद आपको यहाँ बहुत कम भीड़ देखने को मिलती है, जिस वजह से ये अब तक साफ सुथरा बना हुआ है। भीड़ भाड़ से दूर अगर आप छुट्टी का आनंद लेना चाहते हैं तो ये जगह आपके लिए बेस्ट है। दूसरा, वाटर स्पोर्ट प्रेमियों के लिए ये जगह जन्नत से कम नहीं है। शांत और साफ पानी में वाटर स्पोर्ट्स का अपना अलग मजा है। इस तरह के शांत पानी में आप पैडल बोर्डिंग जैसे वाटर स्पोर्ट का आनंद ले सकते हैं। अगला हम आपको बता दें, मिनिकॉय lakshadweep का सबसे दक्षिणी द्वीप है। ये कोची के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित है। इस द्वीप का सबसे पुराना लाइट हाउस है। इसका निर्माण 1885 में किया गया था। आप यहाँ घने नारियल के पेड़ और घुमावदार सड़कों के साथ tuna canning factory, light house और साथ ही लॉन्ग ड्राइव का आनंद ले सकते हैं। इस आइलैंड पर आप काफ़ी लाजवाब स्ट्रीट फूड का आनंद ले सकते हैं। आप अपने बजट के हिसाब से यहाँ के लोकल खाने का लुत्फ उठा सकते हैं। यहाँ आपको मुस्कबाब, फिश टिक्का, मछली पकौड़ा, मासू पोदी चात, इन नॉन वेजिटेरियन फूड के अलावा यहाँ आपको वेजिटेरियन फूड के भी काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे। तो अब आप प्लान कर लीजिए कि आपको कब जाना है, आप कब तैयार हैं, क्योंकि आपको पता चल चुका है कि वहाँ आप किन-किन चीज़ों का आनंद ले सकते हैं। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।